हेलो स्टुटेंज वेलकम बाक टो एजुकेशन एटेनिटी कंप्यूटर फंडमेंटल्स की एक क्लास है और आज हम लोग का टॉपिक होने वाला है इंपुट डिवाइसे तो इंपुट डिवाइसे का रहे हम लोग जानेंगे उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो इंपुट डिवाइसे जो मैंने आपको बता है और यहीं को मैं एक्स्पेयन करूंगा तो इंपुट डिवाइसे ऐसे समझ लीजे वह चीज जो किस आपको कंप्यूटर के अंदर डेटा बनने में हल्प करते हैं वह होते हैं आपको कीबोड समझ में आ गया होगा बाई टा आपक्षिन में कीज होती हैं कीज किस चार तरीके की होते हैं वह क्यिस कौन कॉनसी है आल्फा नूमरिक तो आपका समझ में आगा किबूर्ट की चारकी अगर कोई कोई पूछेगा तो कीबूर्ड की चारकीस कौन सी है अल्फा नीउमरिक नियुमरिक स्पेशल फंक्शन और कांट्रोल बहुत बड़ी है अगला माउस माउस क्या है माउस इस डिजाइन तो फैसिलिएट हैंडिलिंग दा कीबोड माउस को फैसिलिएट डिजाइन इसी तरह किया है कि वह कीबोड की चीज़ को अच्छे से हैंडल कर सके दा माउस इस एक्टिवेटेड बाइ स्लाइडिंग ओन ए फ्लाट सर्फेस वाल डिस्पेंग अ पॉइंटर ऑन दा स्क्रीन स्क्रीन जो हमारा मॉनिटर होता है उस पर एक पॉइंटर नहीं बन के आता है वो दा पॉइंटर मुवमेंट इस का जैसे हम हिलाते हैं ऐसे हमारा मतलता है इसे द Ai ऑफिन लक को जेब विब भी और बाइर के उसको अप्रेकिता जो प्रोग उप्रम क होईंब रोग करता है और अब माउस होते लग को होते यह और बता रहों जैसे वायर्ड, ओप्टिकल, लेजर और भी बहुत तरीके के हैं लेकिन यहां पर मैं तीन बता दिया मैं ठीक है अगला आता है हमारा स्कैनर, स्कैनर क्या है तो स्कैनर is a device which is similar to a printer but instead of copying image on paper it transfers it into an electronic document which saves it to the computer जैसे photographs हो गई, ad हो गए, magazine हो गए, text हो गए और जितना भी printing के other assignments या advertisements होते हैं उनको capture या enter किया जा सकता है computer में with the help of a scanner स्कैनर के लिए एक special software भी चाहिए जिससे आप उसको run कर सकते हो और जो images जिनको आपने capture किया उनको modify करने क्लिए भी आपको software चाहिए नेक्स topic है हमारा microphone मतलब next device है input devices में microphone microphone क्या है microphone is a part of the computer that transmits sound captured by the computer जो भी sound capture होती हो इसको transmit करता है it is a device that converts sound waves into electrical signal there are mainly two types of microphone दो तहें के microphone लो यूज करते है एक हो एक होता है dynamic और दूसरा होता है condensers dynamic and condensers अगेला है webcam a camera with small dimension and a great capacity it must be connected to the computer in order to be able to function इसको computer सा जोड़े होना पड़ेगा तभी यह function कर सकता है to connect the webcam we must use one of the computer USB input USB input जो होता है computer का उसमें आप इसको insert कर सकते है and webcams are generally used for online conference अच्छा अब इसका एक अच्छा example देता है webcam का जब board का council के लिए registration होता है अब पता नहीं आप लोग क्या हुआ हो या ना वो तो होता कि हम लोग को बठाया जाता है और camera हमारी तब किया जाता है वो जो हमारी computer की screen होती है desktop होती है उसके उपर लगा होता हम लोग को कहा जाता है इस camera में देखो photo click हो जाती है हमारी जो upload होती है तो बस यह webcam वही है समझ गया लास्ट हमारा है infrared port और Bluetooth दोनों में इसके explain करूंगा पहले infrared port समझ लिए तो infrared port enables device to exchange the data without using cables cables use करे बिना data exchange करने को देता है infrared port usually you would attach a dongle to serial port but with infrared codes you can place the device across from each other and beam your information instantaneously समझ गया infrared port क्या करता है without cables cables के बिना आपको data transmit करने में exchange करने में अगला है Bluetooth Bluetooth is a wireless technology standard it is used for exchanging data between a fixed and a mobile device but over a short distance using the UHF अब UHF क्या होता है ultra high frequency ultra high frequency radio waves use करता है in industrial scientific or medical radio bands में और बेसिकली जो इसकी range होते हैं 2.402 GHz से 2.480 GHz होता है ठीक है और यह बेसिकली Personal Area Networks बिल्ट करता है समझ गया तो बस आची वीडियों तक किती वीडियों पसंद आई हो तो लाइक कर देगा चैनल के सब्स्राइब कर लोग Thank you so much for watching